कुशीनगर से बड़ी खबर। खड्डा थाना क्षेत्र के एक गांव में सिरफिरे आशिक ने युवती पर चाकू से वार कर किया लहूलुहान। आधी रात को चाकू लेकर युवती के घर में घुसा हुआ था सरफिरा आशिक। एक खबर हम आपको कुशीनगर से बता रहे हैं। जबरन युवती को घर से भागने की कर रहा था जिद, इनकार करने पर कर दिया चाकू से वार। युवती की हालत नाजुक, गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में चल रहा इलाज। जानकारी होने पर पुलिस जांच में जुटी। पुलिस ने मामले की जानकारी के बाद दर्ज किया मुकदमा, अभियुक्त फरार। कुशीनगर से बड़ी खबर। खड्डा थाना क्षेत्र के एक गांव में सिरफिरे आशिक ने युवती पर चाकू से वार कर किया लहूलुहान। आधी रात को चाकू लेकर युवती के घर में घुसा हुआ था सरफिरा आशिक। एक खबर हम आपको कुशीनगर से बता रहे हैं। जबरन युवती को घर से भागने की कर रहा था जिद, इनकार करने पर कर दिया चाकू से वार। युवती की हालत नाजुक, गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में चल रहा इलाज। जानकारी होने पर पुलिस जांच में जुटी। पुलिस ने मामले की जानकारी के बाद दर्ज किया मुकदमा, अभियुक्त फरार। कुशीनगर से बड़ी खबर। खड्डा थाना क्षेत्र के एक गांव में सिरफिरे आशिक ने युवती पर चाकू से वार कर किया लहूलुहान। आधी रात को चाकू लेकर युवती के घर में घुसा हुआ था सरफिरा आशिक। एक खबर हम आपको कुशीनगर से बता रहे हैं। जबरन युवती को घर से भागने की कर रहा था जिद, इनकार करने पर कर दिया चाकू से वार। युवती की हालत नाजुक, गोरखपुर मेडिकल कॉलेज में चल रहा इलाज। जानकारी होने पर पुलिस जांच में जुटी। पुलिस ने मामले की जानकारी के बाद दर्ज किया मुकदमा, अभियुक्त फरार।